पतंजल दिव्य स्वासरी प्रवाई का यूस फेपड़ों के करेश हमता और स्वासन रिलेटिव प्रॉब्लम्स के ट्रीटमेंट के लिए किया जाता है यह खासी सर्दी सास फूलना गले में खुजली और नाग बंद होने जैसे स्वासन इंफेक्शन के लचड़ों में इंप्रॉमेंट करता है इसके साथ यह सास लेने और स्वासन तंत्र के मान स्पेसियों को अराम देकर दमा के अटेक को रोकने का काम करता है यह आपकी इम्म्यूनिटियों को बढ़ावा देने और स्वासन क्रिया में इंफेक्शन से लड़ने और खासी सर्दी जैसे लाच्छोड़ों से भी राहत देता है इस दवा में आयरवेदिक जड़ी बूटियां सामिल है जैसे काली मेर्च, ब्रिंगराज, तेजपत्ता, सोट, लवंग, दाल, चिनी, मुलेथी, छोटी, पीपल, तुलसी ये जड़ी बूटिया ना केवल सोटन पत की मन स्पेसियों को अराम देती हैं, बलकि सोटन पत पर बहुत ही सुमितिंग इफेक्ट डालती है ये खासी गले के दर्द, एलेर्जी और सूजन से पिर्थ लोगों के लिए बहुत ही अच्छी दवा है इसमें कुछ important तेल भी होते हैं, जिनमें antimicrobial गूर होते हैं, जो इस दवा को दोहरा औसेदी लाब देते हैं ये सुखदा agent के रूप में काम करते हैं, जो नाक और sinus के मारगे पर काम करते हैं ये फेपुडों में सूजन को कम करने में हेल्फ करता है, जिससे सूजन कम हो जाती है और जब आपके डॉक्टर दोरा advice दी जाती है, तो इस दवा से कोई भी side effect नहीं होता है और यदि आप फिर भी किसी लक्चर का experience करते हैं, तो अपने डॉक्टर को inform करें और जल्द से जल्द इलाज करवाएं, और इसका यूज बच्चों के साथ साथ बड़े लोग भी कर सकते हैं अगर आपको ये information अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करें और अगर आपने अब तक हमाई चैनल को subscribe नहीं किया है, तो चैनल को subscribe करके notification bell code and on all notification preset करें, thank you